जहां पहले बड़े भवनों को निर्मार मुश्किल काम हुआ करता था, वो ही आज ए गगन चुम्बी मारत का निर्मार बड़ी तेजिसे कर रहे हैं, जिस प्रकर से आज दुनिया में जन्द संख्या बढ़ रहे हैं, उसके लिए लंबी मारत की ज़र्वत भी बढ़ गई है आज हम दुनिया के दस सबसे उंची मारत के बारे में बात करने वाले हैं, इनी मारत को उनकी लंबाई के आधार पर इस लिस्ट में स्थान दिया गया है, जिसका चयन टॉल बिल्डिंग्स एंडर अर्बान हाविटार्ट करती है मैं आपको बताना चाहूंगा कि टॉल बिल्डिंग्स एंडर अर्बान हाविटार्ट एक इंटरनेशनल नंप्रफिटी और्गानाईजेस्टन कांसिल है, जिसका अगठन 1969 में किया गया था, अपने कुछ मानको के आधार पर बिल्डिंग्स का चयन करती है, और दुनिया क सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को घितवा दीजिए, ताकि हम जब ने विडियो अप्लर करेंगे, आप भी ना भटके सिधा चानल पर आजाएंगे, तो विडियो को शुरू करने से पहले सागत है फाक्ट्स फाक्टोरी में। नमबर टेन, टाइपेई टाइबान की राजधान है, इसी के नाम पर ये टाइपेई 101 इमारत बनाई गई है, टॉक्टन की लिस्ट में ये नमबर दोस पर आता है, टाइपेई दुनिया की दोस्त विशवशे उन्ची इमारत है, जिसकी उन्चाई पांसो आट मीटर यानी टाइपेई 101 के कंस्ट्रक्शन का काम 1929 में शुरू हुआ था, जो 2004 तक चला, येकिन करना मुश्किल है कि ये है कभी दुनिया की सबसे उन्ची मारत ख़ुआ करता था, आज इसी लिस्ट में दोस दिस्थान पर है, नमर नाइन, चैना जुन दुनिया का नोबा और चैना क 25 सब से उच्चा विल्डिंग है, जिसको उच्चाई 528 मिटर यानी 1732 भीड है, चैना की बैजिंग में स्थीती सिमारत में 108 मंजीर है, चैना जुन के निर्बान की शुरूआट 26 दिसेंबर 2011 में हुई थी और ये 2018 में बनकर पूरी तरह सत्यार हो गई, नमबर 8, चैना की त्यान जिन सहर में स्थीत, CTF फाइनास सेंटर इस दुनिया का आत्मा ओ, चैना का चोथा सब से उच्चा विल्डिंग है, इस विल्डिंग की उच्चाई 530 मिटर यानी 1790 भीट है, और ये 180 मंजीराई मरत है, CTF का कंस्ट्रेक्शन का का काम साल 2015 से शुरू हुआ था, जो चैना की सब से उच्ची विल्डिंग है, जिसकी उच्चाई 530 मिटर यानी 1740 भीट है, चिनकी गवाजांक सहर में स्थीत, CTF फाइनास सेंटर 1115 जलोंचा है, जिसका निर्मान 19 दिस्टेंबर 2009 को शुरूआत हुई थी, और ये लगबक साथ साल तक चला, और 2016 में बनकर प सब से उच्चाई मारत है, इसकी उच्चाई 540 मिटर यानी 1770 भीट है, इसके अलावा टफ्टन बिल्डिंग में ये पहली एसी मारत है, जो की उतरा अमेरिका में स्थीत है, पाकिसो भी एसी आई मारत है, वाल्ड ट्रेल्स सेंटर के निर्मान में 3.9 बिल्योंट डॉलार की लगात लगाई गई है, 104 मनजिलों की ये मारत का कंस्ट्रक्शन 2006 में शुरू हुआ था, जो 2014 में जाकर खतम हुआ, नमबर फाइब, लोटे वाल्ड टावार दूनिया की पांच भी सबसे उची मारत है, जिसकी उन्चाई 554 मिटर यानी 1820 फीट है, ये एक 130 मनजिलाई म मारत है, जिसके निर्मान की सुराथ एक फर्वरी 2011 को ही थी, इसके बाद ये 22 दिसेंबर 2016 लाकबन कर त्यार हो गई थी, और 3 एप्रिल को इसका तुद घाटन कर दिया गया, लोटे वाल्ड टावर सोथ करिया की राजधानी स्विल्ड में स्थीत है, नमबर फार, टप 10 ल 1665 फीट है, और ये 115 रामन जीलो का बना हुआ है, पिंगान फैनांसेंटर के निर्मान में 1.5 बिलियोन युएस टोलर की लगाई गई है, नमबर फ्री, साओधी आरेबके सहर में स्थीत है, अब राज अल 32 दुनिया का तिस्टी सबसे बोडी बिल्डिंग है, जिसकी उचाई 601 मीटर है, यानी 109 से कहतर फीट है, और ये 120 मंजीलो का बना हुआ है, आप राज अल बेत का निर्मान साल 2004 में शुरू हुआ था, जिसे बन्ने में 8 साल का वक्त लगाई और 2011 मेजा करिये त्यार हो गया, इसी साल की शुरू आत भी कर दी गए, आप राज अल बेत के निर्मान की लगात 15 विलियन डालार का बताई गई है, नोबर टू, सांखाई ट और चाइना, बूर्ज खोली फा के बाद सांखाई ट और इस दुनिया का दूसरा सबसे उचाई इमारत है, जो की 632 मीटर यान 2013 फीट उ चीन के संखाई सहर में स्थीती इस इमारत का निर्मान कारी 28 नमबर 2008 को चुरूआ था, 16 दिसेंबर 2014 को जाकर पूरा हुआ, इसके बाद अगलही साल अठर फरवारी 2005 के से चालू कर दिया गया, संखेट और के निर्मान में 15.7 बिलियन चाइनीज वियन का उपेव किया है, नमबर वान, बुर्ज खलिफा, नमबर वान पर आता है बुर्ज खलिफा, बुर्ज खलिफा दुनिया की सबसे उंची विल्डिंग है, जो की दुबाई में स्थीत है, और इसकी उचाई आप सर्थ 20 मिटर, यानी 2007 से 70 फीट है, बुर्ज खलिफा का निर्मान चाजन बरी 2010 को सुरू कर दिया गया था, बुर्ज खलिफा इतना उचाहे की, इसे 13 किलेमेटर दूर से भी देखा दा सकता है, पुल मिला कर इसमें 173 मंजिल है, तो दोस्तों दुनिया का टप्टें टोलस्ट बिल्डिंग को जान कर आप वो के सा लगा कमेट में जरूर बताना, और व अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, ठ्याक्स पर वाचिंग